हेलो एवरीवन, आज मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार और ये बहुत ही क्रीमी शाही पनीर की रेसिपी। और मैंने इसको बहुत ही इजी तरीके से बनाया है, ना कोई झंझट, ना कोई एक्स्ट्रा मसाला। आप जब इसको बना के खाएँगे ना तो ये मुँह में जाते ही घुल जाएगा। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार और फिर हम मुझे बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। वैसे भी मैं यही कोशिश करती हूँ कि बिना ज़्यादा एक्स्ट्रा मसाला के मैं अच्छी अच्छी रेसिपी ला के दूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये नौ प्याज है, लगभग हाफ़ के जी के लगभग है। इसको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है, इस तरीके से काट लिया है, देखिए। और ये और छः मीडियम साइज़ के टमाटर लिए मैंने। एक लहसुन लिया है समूचा, इसको भी छील के देखिए ऐसे अलग कर लेना है और फिर पीस के पेस्ट बना लेना है। ये कुछ बादाम है जो पानी में भिगो दिए थे और ये काजू है उसको भी मैंने भिगो दिया था और ये खरबूजे का बिया था उसको भी मैंने भिगो दिया था। अब चलिए अब प्याज को पीसते हैं। तो प्याज को जार में डाल दिया और थोड़ा सा पानी इसमें डाल देना है, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि इसका पानी खुद ही छोड़ता है तो बहुत ज़्यादा ही पानी हो जाएगा, इसलिए सिर्फ पहले प्याज पीस लेना है। उसको पीस के मैंने निकाल लिया और अब इसमें चलिए टमाटर डालते हैं। इस तरीके से मैंने इसमें सारे टमाटर डाल दिए। सिर्फ टमाटर में पानी नहीं देना, बस यूँ ही इसको पीस लेना है क्योंकि इसमें पानी खुद ही निकल जाता है तो पानी डालने की तो ज़रूरत है ही नहीं। अब उसके बाद ये सारे भिगोए हुए बादाम, काजू और खरबूजे का बिया बोलते हैं इसको, <laughs> जो भी बोलें आप, तो उसको मैंने थोड़ा सा पानी डाल के उसको भी पीस लिया है। ये देखिए पिसा गया। और अब कढ़ाई में एक करछुल सरसों का तेल लिया है, सरसों का तेल ही में बनाया है मैंने इसको। और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डाल दिया और वन पिंच बोलते हैं उसको मैंने इसमें ये डाल दिया, हींग डाल दिया, एक तेज़पत्ता डाल दिया, दो छोटी इलायची और दो तीन स्टिक हैं दालचीनी के। और ये लहसुन जो मैंने पीसा था ये उसका पेस्ट डाला है। अब देखिए इसको इस तरीके से हल्का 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 सा फ्राई कर लेना है। पहले हल्का ही करना है क्योंकि और भी चीज़ डालने हैं ना, ऐसे कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा तो जल वल जाएगा। तो फिर इसमें मैंने पिसा हुआ प्याज डाल दिया। ये देखिए इसको भी थोड़ा ही थोड़ा सा बस हल्के हल्के भूंज लेना है। उसके बाद मैंने इसमें वन टीस्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें, मैंने इसमें नमक डाल दिया।
और ये धनिया पाउडर डाल दिया वन टेबल स्पून और ये लाल मिर्च पाउडर है वन टेबल स्पून या टी स्पून आप जितना खाएँ, जितना अच्छा। ये गोल मिर्च का पाउडर है, वो भी हाफ़ टी स्पून डाला। ये ज़ीरा पाउडर है, इसको ही मैंने हाफ़ टी स्पून या वन टीस्पून आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून ही डाला है। तो आप थोड़ा देर इसका मसाज कीजिए, यानी भूनते रहिए। बस एक मिनट तक ही भूनना है। फिर यहाँ पर वन टीस्पून किचन किंग मसाला डाला है मैंने। ये देखिए, उसके बाद थोड़ा सा और चलाना है। थोड़ा सा और चलाने के बाद अब यहाँ पर मैंने इसको ढाँक दिया है। बस पाँच मिनट ढाँकना है और हल्का सा इसको पका लेना है। मीडियम फ्लेम पर, ना लो करना है, ना बहुत ही हाई करना है, मीडियम करके ही पकाइएगा क्योंकि ये जल जाएगा। फिर पाँच मिनट के बाद मैंने इसको खोला और खोल के देखिए इस तरीके से भूंज लेना है। तो अब यहाँ पर मैंने टमाटर का पेस्ट डाल दिया है और अब इसको इसी तरह से मिला दीजिए, सारे जब मिक्स हो जाएँ। तो अब यहाँ पे वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाला है मैंने। ये देखिए, क्योंकि इन सब चीज़ों से टेस्ट तो बहुत ही मज़ेदार आता है। इसकी खुशबू ही इतनी अच्छी है कि खाने में पड़ जाए तो बहुत ज़्यादा ही टेस्ट दे देता है। तो ये सब चीज़ तो नॉर्मल है, घर में ही होना चाहिए। और डाल के इसको थोड़ा सा धीमी आंच पे पका लीजिए। पकाने के बाद ये इस तरीके से भुना जाएगा। जब ये अच्छी तरीके से भुना जाए तब आप इसमें तो इसमें वो काजू और बादाम का पेस्ट जो पीसा था ना हम लोग, उसको इसमें डाल देंगे। ये देखिए, अब इतना भूंजने के बाद अब ये काजू बादाम इसमें पड़ गया। अब इसको भी हल्का सा मिला लीजिए। तो चलिए ये हो गया, ये मिक्स हो गया। अब यहाँ पर हाफ़ कप दूध डाला है। आप चाहें तो दूध की मलाई भी डाल सकते हैं, या नहीं तो अमूल फ्रेश क्रीम है तो वो भी डाल दीजिए। और अब मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून कंडेंस मिल्क डाला है, यानी मिल्क मेड, मिठाई मेड, आप जो मिठाई मेड भी इसको बोल सकते हैं सकते हैं। तो अगर वो है तो वो भी डाल दीजिए, मिल्क मेड है तो मिल्क मेड भी डाल दीजिए। टू टेबल स्पून डाल दिया है, इससे और भी मज़ेदार होता है और इसका टेस्ट और भी ज़्यादा खिल के आता है। और यहाँ पे थोड़े से समूचे काजू लेके उसको बीच से आधा कर लिया और आधा करके इसमें डाल दिया है। और अब इसको मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद ये मेरा 250 ग्राम पनीर है, इसको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है स्क्वायर शेप में। ये देखिए, मैंने इस तरीके से कट कर लिया और सारे मसाले में अब इसको यहाँ पे मैंने मिला दिया है। मिला दिया, अब मिक्स कर लीजिए।
हल्के हाथ से इसको मिक्स करना है क्योंकि चूर हो जाता है। तो हल्के ही हल्के मिक्स करने में भलाई है, वरना ये तो सारे बिखर जाएँगे और बिखर के हलवा शेप ले लेगा। तो पनीर को बस पाँच मिनट ही पकाना। तो लीजिए, अब ये पूरी तरीके से तैयार हो गई है। तो अब मुझे लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए कि मैं आगे भी और भी आपको अच्छी अच्छी रेसिपी ला के दूँ। और मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम सामान में आपको हर रेसिपी ला के दूँ, ताकि आप अपने घर के ही चीज़ों से और बहुत सारी रेसिपी बना सकें। तो अब मुझे इजाज़त दीजिए, बाय, और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और मेरी रेसिपी को देखने के लिए, इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत thank you thank you so much. Bye.